DeepTalks, Tao Te Ching by Deep Trivedi.
अब हम सूत्र दस लेते हैं। आप अपना कटोरा पूरा भर दो, फिर वह छलक जाएगा। आप अपने चाकू को रोज रोज घिसा करें, फिर वह बेधारदार हो जाएगा। धन और सुरक्षा के पीछे दौड़ें, फिर आप अपना हृदय कभी भी हल्का नहीं कर पाएंगे। और दूसरों की मान्यताओं की चिंता करें, फिर आप उनके कैदी हो जाएंगे। ब्यूटीफुल सूत्र। चार टुकड़े में कहा है लाओत्से ने, मैं चार टुकड़े में ही कवर करूंगा। पहला सूत्र है कि आप अपना कटोरा पूरा भर दो, फिर वह छलक जाएगा। अब ये हमारे मन का नियम है, बड़े ध्यान से समझना। हम पैदा होने से लेकर यहां तक पहुंचे और आगे भी पहुंचेंगे, लेकिन हम जो पैदा होते वक्त थे वो आज नहीं है, और जो आज हैं वो कल नहीं रहेंगे। तो लाओत्से कह रहे हैं कि ऐसा हो क्यों रहा है, इतनी बदलाहट क्यों आ रही और कहां से आ रही? तो उसका सीधा सिद्धांत कह रहे हैं कि आप अपना कटोरा पूरा भर दो, वो छलक जाएगा। इसका अर्थ ये हुआ, बड़े ध्यान से समझना, कि कुछ चीजें ऐसी है जो हमसे छूट रही है और कुछ चीजें ऐसी है जो हमारी पकड़ में आ रही है। हमारे में परिवर्तन दो तरीके से और दो कारण से हो रहा है, हम वैसे के वैसे नहीं है। तो इसका मतलब कुछ चीजें छूट रही है और कुछ चीजें आ रही है। अब हम क्या कर रहे हैं समझ लेना कि हर मनुष्य कई चीजों से छूटना चाहता, ये भी दूसरा सत्य है, और कई चीजों को पकड़ना चाहता, ये भी सत्य है। हम इसी प्रयास में लगे हैं, लेकिन दिक्कत क्या है कि हम मन के नियम समझते नहीं और उल्टा काम करते। तो लाओत्से कह रहे हैं कि सिंपल नियम समझ लो कि आप अपना कटोरा पूरा भर दोगे तो आप उस चीज से छूट जाओगे। बड़े प्यार से समझ लेना। और अगर आप कटोरा पूरा नहीं भरोगे तो वो कटोरा कभी भरेगा नहीं, और जब तक भरेगा नहीं आप उससे छूटेंगे नहीं। अब ये रोजमर्रा हम जानते हैं, पानी का ग्लास पूरा भर दो, भर दोगे तो पानी छलक जाएगा। अब हम करते क्या है समझ लेना। हर मनुष्य क्रोध से छूटना चाहता है, प्रेम पाना चाहता, और काम उल्टा करता। लाओ से कह रहे हैं कि ये सूत्र एक जादू है, आप समझ लो, आप तय कर लो कि आपको जीवन में क्या-क्या नहीं चाहिए और क्या-क्या चाहिए। आपके हाथ में जो नहीं चाहिए उससे छूट जाओ, और जो चाहिए उससे मत छूटो, आपके हाथ में है। लेकिन आप उस चीज का फायदा नहीं उठाते, हम समझते नहीं। तो क्रोध से आप छूटना चाहते तो जब जितना क्रोध आए कर लो, कटोरा छलक जाएगा, कितना क्रोध है भीतर निकल जाएगा, बात समाप्त हो जाएगी। तो हम क्या करते हैं समझ लेना, क्रोध का कटोरा कभी कोई पूरा भरने ही नहीं देता, टुकड़े टुकड़े में, इंस्टॉलमेंट में रह रह कर, और बच्चा कुचा रात को अकेले में, है ना, कभी मोबाइल पे, कभी अपने को मार के, कभी बेचारे जिसकी गलती नहीं उसको डांट के, इंस्टॉलमेंट में। अब जीवन भर क्रोध हमारा साथ रहता है। ईर्ष्या सेम। तो हम जिससे छूटना चाहते, आप उल्टा करते, उसको पकड़ के रखते, उसको इंस्टॉलमेंट में निकालते, वो खत्म नहीं होता। फिर प्रेम आप चाहते तो क्या करते, शादी हुई नहीं उसके पहले पूरा प्रेम दे देते, वो छलक जाता। <laughs> दोनों एक दूसरे के दुश्मन हो जाते। अरे प्रेम इंस्टॉलमेंट में दो। अगर आप नहीं छूटना चाहते, समझ लेना, अगर आप प्रेम से छूटना नहीं चाहते तो प्रेम इंस्टॉलमेंट में दो, क्रोध पूरा दो। दिक्कत कोई मनुष्य की कुछ भी नहीं है, वो जो चाहता ना उसको ऐसा पकड़ता बेचारा कि छूटे ही ना, वो छूट जाएगा। आप जोर से पकड़ोगे, आप पूरा पकड़ोगे तो छूट जाएगा। तो प्रेम की ब्यूटी ये है कि राम और सीता के भी झगड़े होते, शंकर पार्वती के भी झगड़े होते, और कृष्ण के तो खूब झगड़े होते, है ना, रुठते मनाते, तो इंस्टॉलमेंट में चलता है ना। अभी मेरे को यहां से 20 कदम चलना है और मैं दरवाजे के बाहर, अब मैं चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि मैं दरवाजे के बाहर निकलूं ही ना, बड़ा मजा है यहाँ पे, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, 4 कदम आगे 2 कदम पीछे, है ना। तो मैं जीवन भर ये खेल खेल सकता हूं प्रेम का। अगर मैं 20 कदम सीधे ही दे दूंगा, अरे रे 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 रे, ओ, खत्म। एक साल बाद पूछो और एक साल पहले पूछो, आदमी का ओपिनियन कितना चेंज आ जाता। मैंने तो कईयों को देखा है, अरे मेरी जिससे शादी हो रही है ना वो लड़का, अच्छा, मैंने बोला साल भर बाद फिर मिलेंगे, 6 महीने की बात है, मैं बोलूं क्या हालचाल, अरे कोई ले जाए जान छूटे उसकी, इतना दे दिया, अरे मत दो।
तीन दिन हंसे हो ना तो एक दिन गड़बड़ कर दो, चलती रहेगी। तो ये जीवन का मन का नियम है, आप अपना कटोरा पूरा भर दोगे वो छलक जाएगा। हम बीमारियां इंस्टॉलमेंट में देते और पॉजिटिव पूरी छलका देते, चला जाता। इस सूत्र का दूसरा भाग कि आप अपने चाकू को रोज रोज घिसा करें, फिर वह बेधारदार हो जाएगा। अब देखो, संसार तो बड़ा सीधा और साफ है, है ना? और संसार बड़ा भी होना चाहिए, बढ़ाना भी चाहिए और सब जगह जीना चाहिए, क्यों ना जिए। लेकिन उसका एक तरीका है। अगर संसार में रहेंगे हम, समझो आप, अगर हम जंगल में जाएंगे तो क्या होता है? आप वाइल्ड लाइफ देखने जाते तो क्या होता? साथ में तो बंदूकधारी बैठ जाते, कभी कुछ गड़बड़ हो जाए तो, तो जरूरी है बंदूक। ऐसे ही हमारा जीवन है, हमारे पास अगर संसार में रहना है तो चाकू होना जरूरी है, क्योंकि आसपास सब खतरनाक लोग हैं, है ना? और सबके पास चाकू होते हैं अपने अपने, लेकिन चाकू बड़ा धारदार होना चाहिए। लाओ से कह रहे हैं उसमें कोई बुराई नहीं है, मैं भी कह रहा हूं, कृष्ण भी कह रहे हैं, बड़ा धारदार चाकू रखो ताकि आप मूर्ख ना बनो, आपके जीवन में दुख ना आए, आप परेशान मत हो, आप मत हारो, आपकी ड्यूटी आपके प्रति है। दूसरे के पास भी जादू है, वो बड़ा चाकू रख ले, हैं? हर एक को अपनी सुरक्षा खुद करनी है संसार में। तो आप चाकू रखो, लेकिन इस्तेमाल करने के तरीके भी आना चाहिए। सिर्फ चाकू से तो काम नहीं होता। अभी हमारे आपके हाथ में कोई बंदूक दे दे तो क्या होए, वो क्या है, यूं देखेंगे, यूं करेंगे और रख देंगे। किस काम की बंदूक हो तो भी किस काम की, इस्तेमाल करते तो आना चाहिए। तो लाओ से कह रहे हैं, पहली बात तो चाकू होना चाहिए अगर संसार में जीना है, और उस चाकू को अगर रोज रोज घिसेंगे तो वो बेधारदार हो जाएगा। अब हम करते क्या है देखना, हथियार तो सबके पास है, यहाँ सब वेल इक्विप्ड है, कमजोर नहीं है। और महिलाएं वो अपने को जितनी अबला सीधी ऐसी है नहीं, ज्यादा हथियार हैं और सदियों से है, है ना। लेकिन हथियार तो अच्छे हैं, लेकिन आप देखना कि हथियार का उपयोग, रूठना एक हथियार है, अच्छा हथियार है, कंट्रोल में आ जाएगा हस्बैंड टेम्पररी, है ना, वही चाहिए। लेकिन लाओ से कह रहे हैं कि हथियार तो अच्छा है, बड़ा शुभ है, लेकिन आप रोज रोज वापरेंगे तो बेधारदार हो जाएगा।
अभी रोज रूठे रहेंगे, रोज रूठे रहेंगे तो एक दिन बोलेगा इसका नाम ही सुजा सिंह रख दो, सूजा हुआ मुंह रहता, बोले छोड़ मरने दो उसको। तो जरा स्टाइल से धीरे धीरे वापरेंगे तो जीवन भर वापर पाएंगे। हथियार अच्छे हैं, कोई हथियार में बुरे ही नहीं है, लेकिन रोज रोज वापरेंगे। वो करते ना बच्चे, वो स्कूल में एब्सेंट होते, होशियार लोग खुद लिख देते पिताजी की चिट्ठी, है ना, बेचारे ज्यादा सीधे होते हो पिताजी से लिखवाते, माताजी से लिखवाते, लेकिन एक का एक बहाना रोज बनाएंगे तो टीचर पकड़ लेता। तो क्रिएटिविटी बहानों में चाहिए। एक का एक हथियार आप घिस लें, कहीं पे भी किसी भी तरफ घिस दें आप, वो बेधारदार हो जाता है। आप देखना, सारी दुनिया की माएँ रोती कि बच्चा मेरा सुनता ही नहीं। वो क्यों नहीं सुनता है? क्योंकि आप उसको दिन में दस बार टोकते हो, उसने स्टॉप कर दिया आपको सीरियसली लेना। और पिताजी क्या करते हैं, पंद्रह दिन में एक बार कभी कभी पापा ने बोल दिया नहीं अब आज के बाद गड़बड़ नहीं, अलर्ट हो जाता। तो आप चाहते कि बच्चा आपकी सुने, तो जरा धीरे धीरे इंस्टॉलमेंट में दो और परफेक्ट टाइम पे दो, ये भी जरूरी है। और गलत समय पर हथियार यूज कर लिया तो राइट टाइम पे खत्म हो गया। तो ये जीवन में मन के नियम है संसार में रहने के।
मनुष्य जाति के इतिहास की सबसे अद्भुत किताब Deep Trivedi द्वारा छह भागों में लिखित कृष्ण की संपूर्ण आत्मकथा मैं कृष्ण हूं की छह बुक की यह कंप्लीट सेट हिंदी और गुजराती में सभी प्रमुख बुक स्टोर्स और ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध है। मैं समय हूं। पढ़िए बेस्ट सेलर्स मैं मन हूं मैं कृष्ण हूं के लेखक Deep Trivedi की नई किताब मैं समय हूं। ये किताब हिंदी और गुजराती में सभी प्रमुख बुक स्टोर्स तथा ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध है।
DeepTalks, Tao Te Ching by Deep Trivedi.
अभी इस हथियार पे वैसे नहीं, लेकिन अब lao tzu की बात करूं और कृष्ण की बात ना करूं तो क्या बड़ा अंदर से वो लगता है कि क्या यार, क्योंकि lao tzu ने सूत्र ही एक आदमी के लिए कहे, कृष्ण के लिए, दूसरा कोई पूरा का पूरा इसमें फिट ही नहीं हो पाता है। इतने खतरनाक सत्य, फाट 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 फाट। और कृष्ण वो व्यक्ति कि दो सौ अट्ठासी लिखे तुमने महाराज, दो हजार आठ सौ अट्ठासी भी लिखते ना तो मेरा पूरा जीवन वैसा का वैसा रहता, एक परसेंट सत्य से डेविएट नहीं होता। कृष्ण का संसार कितना बड़ा था, हैं? जरा गौर करना। शादियां, गर्लफ्रेंड, संसार, युद्ध, वध, हैं, बांसुरी और कुछ बाकी नहीं, और कितने दुश्मन, दुश्मन ही दुश्मन।
कृष्ण की हालत ये थी कि उनको अक्सर भेष बदल के निकलना पड़ता था एक राज्य से दूसरे राज्य, तो कितने लोग ताक में बैठे थे कि मार डालो इसको, मिले और मार डालो। अरे भाई आसान नहीं है। वो तमाम हथियारों से लैस व्यक्ति था, तमाम हथियारों से जितने संसार में उपलब्ध है, समझ लेना। तो कृष्ण अपने व्यक्तित्व के लिए गीता में दो श्लोक कहते हैं। एक तो अर्जुन से कहते हैं कि संसार के सारे भूतों में मैं हूं अर्जुन, और सारे भूत मुझ में हैं। भूत मतलब व्यक्ति, विचार, वस्तु सब आ गया, उन सब में मैं हूं, कोई ऐसा विचार नहीं है ना। कृष्ण क्लेरिफिकेशन करते हुए गीता में कहते भी हैं कि काम भी मैं, अहंकार भी मैं, अर्जुन तू क्यों चिंता करता है? अरे मेरे बगैर पत्ता नहीं हिलता, सब कुछ में, डोंट वरी, बी हैप्पी, है ना। तो सारे हथियारों से लैस हूं। कृष्ण कहते हैं कि संसार के सब भूतों में मैं हूं और सारे भूत मुझ में हैं। लेकिन कृष्ण अर्जुन से आगे कहते, लेकिन अर्जुन एक राज की बात बताऊं, बोले न तो मैं उनमें से किसी में हूं, न उनमें से कोई मुझ में है। ब्यूटीफुल। ये पूरा कृष्ण का कैरेक्टर है, आप समझ लो उसको कि कृष्ण एक ऐसे परम शून्य है और अपने आप को इतना वेल इक्विप्ड करके उन्होंने रखा है कि कोई जीवन में इतने क्षण के लिए भी कृष्ण को नहीं हरा पाया जैसी कृष्ण कहना पड़ता। अकेले कृष्ण से काम नहीं चलता। तो वो कहते कि मेरे पास सारे हथियार है, तू बोल क्या चाहिए, हैं? मौका पड़ेगा छल रेडी, कपट रेडी, हिंसा रेडी, मौका पड़ेगा तो। लेकिन हिंसा हुई, छल हुई, फिर छल अपने घर, मैं अपने घर। बड़े ध्यान से समझ लेना, सब हथियारों से लैस हूं, जरूरत पड़ेगी तब, और वो भी यथा योग्य, वो भी यथा योग्य जितनी आवश्यकता होगी, है ना। ऐसा नहीं इतने इंजेक्शन से काम चला तो इतना बड़ा इंजेक्शन भट करके लगा दिया, नहीं, यथा योग्य इंजेक्शन आवश्यकता पे ही, टू द पॉइंट, जब दूसरा को अल्टरनेट नहीं, मेरे पास रेडी है। अब इतने हथियारों से लैस व्यक्ति को कौन हरा सकता? कृष्ण को कोई नहीं हरा पाया। बड़े ध्यान से समझ लेना। तो हथियारों में बुराई नहीं है, उनको वापरते आना चाहिए, फिर स्वार्थ से ऊपर उठ के वापरते आना चाहिए और यथा योग्य वापरते आना चाहिए। बड़ी ऊंची कला है, और ये कला का मालिक संसार में रहे ना, जितना रहना उतना रह ले, कोई दिक्कत नहीं है उसको। ये सारी दिक्कतें उनको है जिनके पास हथियार ही नहीं है, मरे हुए लोग हैं। अरे बोले बहुत दुख देती स्त्रियां, अरे कुछ दुख नहीं देती, हथियार रखो, हैं, हथियार नहीं है तो भाग जाते। तो लाओ से कृष्ण कहते हैं हथियार रखो, कुछ तकलीफ नहीं है संसार में, धन भी तकलीफ नहीं, कुछ तकलीफ नहीं, द्वारकाधीश को कोई तकलीफ नहीं। तो लाओ से कह रहे हैं कि आप अपने चाकू को रोज रोज घिसा करें, फिर वह बेधारदार हो जाएगा। और आप खुद देख लें, हमको कोई तकलीफ होती, हम एंटीबायोटिक लेते हैं ना, फिर आप बार बार वो एंटीबायोटिक लेंगे, वो बेधारदार हो जाती। तो ये सत्य जीवन का अटल है।
कैसे अनपढ़ एडिसन 1000 से ऊपर पेटेंट्स रजिस्टर करवाने वाले वैज्ञानिक हो गए? कैसे पेट्रोल पंप पर पेट्रोल भर रहे धीरू भाई इतने बड़े व्यवसायी हो गए? कम पढ़े लिखे व स्कूली शैतान कैसे स्टीव जॉब्स हो गए? सफलता के पैमाने अनेक, कारण सिर्फ एक, मन की शक्तियां। मन की शक्तियों को जगाने तथा एक सुखी और सफल जीवन जीने के लिए पढ़िए Deep Trivedi की बेस्ट सेलिंग किताब मैं मन हूं।
Deep Trivedi अपनी नई किताब 101 सदाबहार कहानियां में सर्वकालीन सर्वश्रेष्ठ कहानियों और चुटकुलों को और भी रोचकता प्रदान करते हुए उनके गहरे साइकोलॉजिकल और फिलोसॉफिकल पहलुओं को सार के रूप में अपने ही अनोखे अंदाज में समझाते हैं।
यह किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराठी तथा गुजराती में आत्मनिस्टोर डॉट कॉम और सभी प्रमुख बुक स्टोर्स तथा ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध है।
DeepTalks, Tao Te Ching by Deep Trivedi.
तो उसी सूत्र का हम अगला भाग लेते हैं कि आप धन और सुरक्षा के पीछे दौड़ें। शब्द बड़े ध्यान से समझ लेना। आप धन और सुरक्षा के पीछे दौड़ें, फिर आप अपना हृदय कभी हल्का नहीं कर पाएंगे। एक्चुअली ये दो ही चीजें हैं जिसने मनुष्य को बर्बाद कर रखा है। उसका हृदय इतना भारी हो गया है जैसे पूरे संसार का बोझ उसे उठाना हो। तो लाओ से कह रहे हैं कि आप धन और सुरक्षा के पीछे दौड़ेंगे, फिर आप अपना हृदय कभी हल्का नहीं कर पाएंगे। आप जीवन के जो असली मजे हैं, जीवन के जो असली मायने हैं, ये जो खूबसूरत जीवन है जिसमें छोटी-छोटी बात में इतना बड़ा-बड़ा मजा है, आप कुछ नहीं ले पाएंगे। दरअसल किसी मनुष्य को धन के पीछे भागना पड़े या सुरक्षा खोजनी पड़े, वास्तविकता तो ये है कि उससे बड़ा मनुष्य का दुर्भाग्य नहीं हो सकता।
समृद्धि और सुरक्षा, ये दोनों उसके जन्मसिद्ध अधिकार है, नेचुरल राइट है जो उसको उपलब्ध है, उसे दौड़ना नहीं है। लेकिन हमारी मानसिकता ऐसी हो गई है कि दौड़ा भागी, दौड़ा भागी, दौड़ा भागी, और बाकी दौड़ा भागी तो फिर भी ठीक है, लेकिन धन और सुरक्षा। और फिर धन है क्या? आप कभी गौर करना, कितना भी कमा लें, कितना भी पालें, छोड़ के जाना पड़ता, पीछे दौड़ने से मिलता नहीं। और वास्तविकता ये है कि हम जिस लेवल पर बात करते उन लोगों का धन के बगैर काम अटकता भी नहीं। अगर जीना हो तो, अगर काम करना हो तो, अगर आनंद लेना हो तो, अगर प्रगति करना हो तो। और सुरक्षा, हर कोई अपने आप को पूरी तरह से सुरक्षित कर लेना चाहता है। ये भी एक अनोखा पागलपन है। आप सुरक्षित हैं, आपकी इस प्रोसेस में आपके मन में असुरक्षा का भाव पैदा हो रहा है, वरना आप सुरक्षित है, क्या प्रॉब्लम है? किसी मनुष्य को वर्तमान में अभी यहां कभी प्रॉब्लम नहीं है, इमेजनरी प्रॉब्लम है, फ्यूचर की प्रॉब्लम है। पूरे जीवन, फिर बच्चों का जीवन, फिर खानदान का जीवन, कर लो मेहनत, चलो चलो भगवान बीच में ना आए, नियम तोड़ ले, आपको कुछ मिल भी जाए, फिर क्या? अचानक एक दिन एक्सीडेंट हो गया, क्या करोगे? समझो, इस जीवन की अप्रत्याशितता को स्वीकारो, इस जीवन के मायने समझो। ये खूबसूरत जीवन है, ये दौड़ा भागी के लिए नहीं है। एक किस्सा सुनाता हूं आपको। एक बार एक सन्यासी बहुत बड़े धनपति के यहां गया और बोले, आप मुझे कुछ देंगे? धनपति बोले, जो बोले वो दूंगा महाराज, आपकी रेपुटेशन भी बड़ी है, आप सन्यासी भी पक्के हो, मेरे पास बहुत है और मेरा दिल भी अच्छा है।
सन्यासी बोले, देख यार, बहुत है तो उसको कह सकते जिसको और की जरूरत नहीं है। बड़े ध्यान से समझ लेना, ये मेरा कोट है और मैं हमेशा कहता कि मैं इस संसार के क्राइटेरिया से नहीं चलता। मैं धनवान उसको गिनता हूं और वास्तविक धनवान वो है जिसे और नहीं चाहिए। आपको कितना चाहिए वो आपकी गरीबी को दिखाता है। आपके पास क्या है ये आपके धनवान होने का क्राइटेरिया कभी भी नहीं है, क्योंकि जीवन मानसिक है, जीवन मन है, जीवन भीतर है। अगर मेरे पास दस मकान है तो क्या मैं दसों मकान में सो सकता? नहीं सो सकता। जीवन मानसिक है, मुझे चार और चाहिए, मैं गरीब हो गया। पहले तो मूर्खता करी, अगर मेहनत से कमाया तो, लेकिन उस बात को फिर कभी कहेंगे, अगर आपके हक का होगा तो छप्पर फाड़ के आएगा, लेकिन मेहनत से कमाने में वेस्ट और फिर वापर नहीं पाते। तो जीवन मानसिक है, अगर मुझे कुछ नहीं चाहिए तो मैं राजा हूं, राजा होने से थोड़ी राजा हूं। तो सन्यासी ने बोला कि तुम्हें और चाहिए, बस यही तो समस्या है, लेकिन समस्या तुम्हारी तुम जानो, मुझे तो एक छोटी सी भेंट चाहिए, लेकिन चाहिए हीरे जवाहरात। धनपति बोले थोड़े से चाहिए ना, दे दूंगा। तो सन्यासी ने एक छोटा सा घड़ा निकाला, बोले ये भर दो बस। उसने बोला ये क्या बड़ी बात है, हैं? तुरंत अपने मुनिमों को बोला कि जाओ थोड़े हीरे जवाहरात सोना हार मार ले आओ और गला भर दो। वो तो गए और ले आए, डाला गले में, गायब अंदर। बोले और? उसने बोला शायद गड़बड़ हुई होगी, और लाओ, थोड़ा और लाओ। गले में फिर भरे और वो भरता ही चला गया बेचारा। अब कमिट हो चुका था कि मैं गले भर आपको दूंगा, गला भर के हीरे जवाहरात दूंगा। धनपति तो बड़ा चौंक गया, वो देते ही जाए और गला खाते ही जाए, भरे ही ना। करते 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 पूरे के पूरे उसके हीरे जवाहरात सोना जो भी उसके पास था कीमती, वो सब गले में चला गया। धनपति बोले मेरे पास अब कुछ भी नहीं बचा, लेकिन महाराज चलो मेरा तो जो होना था हो गया, मैं कमिट करके फंस गया, लेकिन ये घड़ा बना काहे का है? बोले जो भरता ही नहीं। तो बोले ये मैंने बड़ी स्टाइल से मनुष्य के मन से बनाया है, है ना। कितना भी डाल दो भरता ही नहीं, बस हम दौड़ते रहते, बस इतना आ जाएगा हर कोई कहता। और मेरे तो कई तरीके के दोस्त यार हैं, बड़े दुखी हैं, बातें पक्की करेंगे धर्म की। ये जितने मैंने एक चीज देखी, ऊंची बात करने वाले, बड़ी बात करने वाले, ये बड़े पक्के होते हैं। शुरू से मेरे बारे में एक फेमस है कि मैं जाऊंगा, जिस हाल में होऊंगा बड़ा मस्त होऊंगा। फिर मैं उनसे बोलता यार तुम मस्त क्यों नहीं रहते? बोले बस ये इतना सेट हो जाए ना। तीस साल हो गए सबको देखते देखते, पूरे अपसेट हो गए, सेट कुछ नहीं होता, किसी का हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये मन का घड़ा में मजदूर बना देता। मनुष्य शुरुआत ऐसे करता कि मेरा सब ठीक हो जाए, परिवार का ठीक हो जाए, हो गया लो, फिर थोड़ा फ्यूचर का भी प्लानिंग हो जाए, हो गई, फिर इतने करते करते तो मन बोलता मुझे मार के ये सब किया है, अब मैं तुमको नहीं छोड़ूंगा, अब तुम ऐसा करो, रिश्तेदारों के लिए कमाओ, बैंक वालों के लिए कमाओ, है ना, दूसरों के लिए कमाओ, हमको नौकर बना देता। और सब मन के नौकर हो गए इस गले के। सो धन की सुरक्षा, और फिर कुछ भी नहीं बचता। कृष्ण की द्वारका नहीं बची, रावण की लंका नहीं बची, मैं हमेशा कहता, वरना लोग ले आते, रावण पापी था, लंका डूब गई। रावण पापी था इसलिए लंका डूब गई। अरे डूबना लंका का स्वभाव है, डूबना समृद्धि का स्वभाव है। कृष्ण की द्वारका भी डूबी ना, बोले हाँ। तो समृद्धि कोई भी हो, नगरी कोई भी हो, संपत्ति कोई भी हो, वो खत्म हो जानी है। मेहरबानी करके धन की गुलामी, लाओस से कह रहे हैं कि धन और सुरक्षा के पीछे दौड़ेंगे तो आपका हृदय कभी हल्का नहीं होगा, आप देख लें। इसीलिए प्लीज अगर आपको जीवन में सफल होना है, सुखी होना है, बड़ा होना है, तो धन को ठुकराते सीखना पड़ेगा, धन को बांटते सीखना पड़ेगा, वरना आप सुखी नहीं हो सकते। और गलती से मिल गया तो वो भी जहर का ही काम करेगा, ये तय है। दूसरी बात सुरक्षा की, वो भी मनुष्य क्यों चाहता, मुझे समझ में नहीं आता।
आप सुरक्षा की सोचते ही वर्तमान से हट जाते, आप सुरक्षा की सोचते ही भविष्य में पहुंच जाते। जो आया ही नहीं, जो अप्रत्याशित है, पूरी तरह से अप्रत्याशित है, कब कौन सी बीमारी लगेगी नहीं मालूम, कब किसका एक्सीडेंट होगा नहीं मालूम, कब क्या हो जाएगा नहीं मालूम, लेकिन फिर भी सुरक्षा तो चाहिए। मैंने तो ऐसे ऐसे डरपोक देखे हैं कि अमेरिका के मॉल में हमला होता, छह महीने इंडिया के मॉलों में जाना बंद कर देते। धंधा पानी बिजनेस कुछ नहीं, लेकिन हम दो भाई एक साथ ट्रेवल नहीं करेंगे, बहुत बड़ी सल्तनत लूट जाएगी। अरे ऐसा क्या डर है आपको? बात बात में डर है। सुरक्षा चाहिए, किस बात की सुरक्षा चाहिए? आप सुरक्षित हैं, सांस आई ना, सुरक्षित हो गए, और क्या सुरक्षा चाहिए? जियो जियो, जितना जियोगे उतनी कुदरत से सुरक्षा मिलेगी, और जितना धन को ठुकराओगे उतना धन मिलेगा। और आप देख लो, जीवन का नियम देख लो, आप किसी को अवॉइड कर लो, वो आपके प्रेम में पूरी तरह से गिर जाएगा, है ना? तो आप धन को अवॉइड कर लो, धन आपके प्रेम में गिर जाएगा। आप बोल दो मुझे नहीं चाहिए सुरक्षा, मुझे कृष्ण हो जाना है, बताओ मौत का कुआं, है ना? कृष्ण का पूरा जीवन क्या है? मौत का कुआं है। ऐसी ऐसी जगह जाके अपने को फंसा देते जहां से कोई कहे महाराज नो चांस, अरे तभी तो हम वापस आएंगे, है ना? तनतनाट। तो सुरक्षा नहीं चाहिए, हम सुरक्षित हैं।
हर बच्चे में सफल और महान बनने की संभावना छिपी होती है। सवाल बच्चे द्वारा अपनी प्रतिभा को निखारने का तथा सही परवरिश पाने का ही होता है। Deep Trivedi द्वारा लिखित रोचक ग्राफिक बुक्स पढ़िए। The story of Thomas Edison, अनपढ़ एडिसन के महान वैज्ञानिक बनने की दास्तान, नॉटिनस टू ग्रेटनेस, स्टीव से स्टीव जॉब्स बनने की कहानी, haughty to dainty, child psychology समझने हेतु शेर के बच्चे की कहानी। न सिर्फ बच्चों बल्कि हर माता-पिता व टीचर के लिए भी आवश्यक ग्राफिक बुक्स हिंदी तथा अंग्रेजी में आत्मन ई स्टोर तथा अन्य सभी ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध।
DeepTalks, Tao Te Ching by Deep Trivedi.
अभी चलो एक कबीर का किस्सा कहता हूं।
कबीर चादरें बुनते थे, उनके जैसा हृदय तो असंभव है, खैर बात ही करना क्या करेंगे हम, लेकिन समझना चाहिए, क्योंकि इनका हृदय हम समझ लें तो हमको लगे कि हम तो लूट गए, कुछ मजा ही नहीं ले रहे, इतना मजा है और कितना मजा है। सो कबीर बेचारे चादर बुने, बड़ी मुश्किल से मेहनत से एक चादर बुना है दस दिन पंद्रह दिन में, कितने में बिके, और उससे उनका तीन आदमी का परिवार चले। वो पत्नी लुई और बेटा कमाल, तीन आदमी का परिवार चले। एक तो महाराज ऐसे कि कोई चादर लेने आए ले जाए और पैसे का पूछे तो कबीर बोले कैसा पैसा, देख बुनने वाला कौन, भगवान। बुना किस चीज से, भगवान से, क्योंकि धागे भी भगवान। ले कौन रहा, भगवान। वापरेगा कौन, भगवान। तो भगवान भगवान से क्या ले ले, इतने बोले। फिर अगर चादर फ्री में दे दी तो घर पे रात को झगड़ा, पत्नी और कमाल बोले कमाल करते आप यार, घर पे खाना नहीं है। कमाल रोता, कमाल बोलता पिताजी अपने हाथ दाल बने, अपने हाथ दाल बने, मालूम है कितने दिन हुए? कबीर बोले मुझे नहीं मालूम। अरे बोले आप रोज खाते हो? खाता तो हूं लेकिन बड़ा मजा आता है खाने में, तो जो मिले उसमें मजा आ रहा है। फिर शाम को दोहे सुनने आए, डेढ़ आदमी का खाना बना है, तीन आदमी को खाना है, और कबीर दोहे सुनने वालों कहे भाई देखो खा के जाना, हाँ लुई ले आ। ये लुई थी जो साथ निभा पाई, ये कमाली था जो कबीर का साथ निभा पाया। वो बोले भूल जाते, फिर ये डांटते, कल खबरदार किसी को खाने का पूछा, अरे बोले मर जाऊं नहीं पूछूंगा, लेकिन वो सामने आए भूल जाते। ये राजा है, समझ लेना, ये राजा है, राजा को कुछ नहीं चाहिए, वो बांटता है, वो राजा है। हमको चाहिए, हम बांटते ही नहीं। मन से भी राजा नहीं बनते, वास्तविकता में भी समृद्धि नहीं आती, हम फंस गए हैं। और इसी सूत्र की अंतिम लाइन है कि आप दूसरों की मान्यताओं की चिंता करें, फिर आप उनके कैदी हो जाएंगे। मनुष्य का सबसे बड़ा दुख ये है, उसकी सबसे बड़ी परेशानी ये है कि वो कैद हो चुका है चारों तरफ से पूरा। आप अपने मन को देखना, आप बादशाह हैं मन के, आपका मन बादशाह है, वो उड़ना चाहता, खुली हवा में उड़ना चाहता, खूब उड़ना चाहता और जी भर के उड़ना चाहता। वो अपना बादशाह है, वो बादशाह रहना चाहता। और वो बादशाह था बचपन में, किसी की नहीं सुनता था।
वो किसी की नहीं सुनता था, ना आपकी सभ्यता, ना आपका धर्म, ना आपका शिष्टाचार, वो बादशाह था। और ये हंसी जो होती ना, वो बादशाह की होती, ये जो मस्ती होती ना, बादशाह की होती। हम गुलाम हो गए। तो लास्ट से कह रहे तुम इतने गुलाम क्यों हो गए, कहां गई मन की बादशाहत? मन को बेचारे को अपनी मर्जी का किए कितना टाइम हो गया, जरा पूछो। तो जब मन अपनी मर्जी का कर ही नहीं रहा तो अपने को जिंदा कैसे कह सकते? सिर्फ सांस आ रही इसलिए वो कोई जीना हुआ है? तो मन उड़ना चाहता, लेकिन लाओ से कह रहे कि आपने उसको कैद कर लिया। कैसे कैद किया? प्रोसीजर बता रहे कि दूसरों की मान्यताओं की चिंता करके। अरे मेरा मन, मैं मनुष्य, मेरे भीतर भगवान, यही लोग कहते ना। ऐसा तो नहीं कि लाओ से और कृष्ण ही कहते, ये भी कहते, सभी कहते। तो मेरे भीतर भगवान, मुझे चलाने वाला भगवान, और मैं आपकी मान्यताओं की चिंता करूं कि आप क्या कहते हैं महाराज? बस हम गुलाम हो जाते। कहीं पे भी आपकी गुलामी क्या है? 24 घंटे सुबह घर से निकलते तो गुलामी है, गुलामी ही गुलामी है। इस तरीके से रहना, इस तरीके से बोलना, देखो यहाँ ज्यादा नहीं बोलना, यहाँ इस तरीके से खाना, अच्छा सोमवार याद है ना तो मंदिर जाने का है। अरे ये गुलामी है। मन जाना चाहता कभी पूछना, मन धन चाहता कभी पूछना, मन नहीं चाहता है धन, मन कुछ नहीं चाहता, मन मस्ती चाहता, मन ध्यान चाहता, मन क्रिएटिविटी चाहता, मन परमात्मा चाहता, मन आनंद चाहता। मन नहीं चाहता आपका धन। वो धन है तो भी बिल गेट्स जैसा है, है ना, शिखर पे बैठा है लेकिन मन तेंदुलकर जैसा है। जो शिखर पे बैठे ना, ढूंढेंगे तो नहीं मिलेगा अहंकार, क्योंकि नहीं है गर्व, नहीं है मान, वो जीना चाहते है, वो तो part and parcel of life है। नहीं है तो वो भी part and parcel of life है। मन को कुछ नहीं चाहिए, छोटे खिलौने से खेल लेगा, एक बढ़िया कविता पढ़ेगा, गुनगुनाएगा, आह वाह रे गालिब, बड़ी कमाल की चीज देके गए, और दो चार सुन ली, दिन निकल गया। आपको दिन ही निकालना है, आपको यहाँ टाइम पास करना है। लेकिन हम तो कहते नहीं, हमको दुनिया हिलानी है, हैं? आपको कुछ नहीं हिलाना है, आपको जीना है, टाइम पास करना है। कैसे? अच्छे तरीके से। मौत तय है, मौत अटल है, जीना महत्वपूर्ण है। और कैसा जिए ना, यह आपके साथ जाता।
अभी जन्म पुनर्जन्म अपना विषय नहीं है, लेकिन आप कितना जिए और कैसा जिए यह आपकी पूंजी है। आप जिसको पूंजी समझते हो पूरी छोड़ के जाते। ये पूंजी आपके काम आती, जन्मों जन्मांतर काम आती, उसको हम लाते ही नहीं, उसको हम पाते ही नहीं। तो दूसरों की मान्यताओं की चिंता करेंगे और आप उनके कैदी हो जाएंगे। अच्छा, दूसरों की मान्यताओं से मेरा क्या लेना देना, आप बताएं। कुछ लेना देना है? कुछ भी लेना देना नहीं है। अभी कितने ही ऊंचे विचार हो, चलो कितनी ही सच्ची बात है, कितनी ही सच्ची बात है, और मेरे में अवगुण है, तो ये मेरा सत्य है कि मेरे में अवगुण है, मुझे अपने अवगुण के साथ रहना चाहिए, आप समझ लेना। लेकिन हम दूसरों के विचार ओढ़ते, हम गुलाम हो जाते। अवगुण है ये तय कौन करता, गुण है ये तय कौन करता। चलो तय भी कर लिया कि अच्छी चीज है, मान ली मैंने, चलो, तो क्या आप एक्टिंग करेंगे उसकी? तो गुलामी हो गई। आपको तो फ्लो में जीना है। हाँ हूं, क्या करूंगा बोलो, तो मैं जीऊं ना, मैं उसके साथ जीऊंगा जो मेरे पास है। मैं उसके साथ कैसे जी सकता जो मेरे पास नहीं है? होंगे बुद्ध में गुण, चलो मान लिया मैंने, तो क्या मेरे में नहीं है तो क्या? मुझे तो अपने गुण के साथ जीना है ना, मुझे अपने साथ जीना है, मुझे दिल खोल के जीना है, अपने साथ जीना है। लेकिन हम दूसरों की मान्यताएं मान लेते, अपने को भूल जाते, गुलाम हो जाते। तो सवाल गलत सही का नहीं है, समझ लेना। क्या गलत क्या सही, उसका एक ही उत्तर मैं दे सकता। सत्य एक ही है कि जो आपके भीतर है और आप जैसे हैं वो सही, उसके अलावा कुछ भी कोशिश गलत। मैं नहीं हूं, बात खत्म हो गई। सौ गुण इसमें है, परमात्मा के बिल्कुल निकट की सीढ़ी है कि मैं ऐसा हूं। कितना कहते कि आप अपने आप को खोल दो पूरा परमात्मा के सामने, हम खोलते ही नहीं। परमात्मा को बेचारे को मेहनत करवाते, कभी सामने सामने आ जाए ना तो उसको भी मेहनत लगे, मालूम पड़े कैसी साइकोलॉजी होती, क्या मनुष्य बनाया है। आपका असली भीतर खोदने में उसको भी मेहनत लगे कि यार ये नहीं, ये तो आप नहीं हो, फिर ये नहीं, ये भी नहीं, और वहां छिपे हो अंदर, इतना छिपा के रख दिया अपने को। अरे खोल के रख दो, हम ऐसे हैं ले। वाल्मीकि ने खोल के रखा, किसने छिपाया? मैं बड़े सत्य कहने नहीं बैठा अभी, फिर भी राम ने रावण को मारा, हम रावण को शैतान कहते, लेकिन जो साइकोलॉजी समझते वो कहते रावण बहुत ज्ञानी था और परम ज्ञानी था। तो उसका ज्ञान क्या था? उसका ज्ञान यही था कि उसके पास छुपाने के लिए कुछ भी नहीं था। बड़े ध्यान से समझ लेना, ये रावण का ज्ञान है कि ये परम ज्ञान है कि मेरे पास छिपाने को नहीं है, आप क्यों छिपाते हैं? और फिर हिंदू धर्म तो डीपेस्ट साइकोलॉजी है। शंकर को क्रोध आता, वो निकाल देते, वो निकालते पूर्णता से, इसलिए भगवान है। आप गुण समझना, अगर साइकोलॉजी किसी को कहती तो एक से एक ज्ञानी हुए, अगर वो किसी को कहती कि पूर्ण अवतार है कृष्ण, तो क्यों है, वो जानते। मैं चाहता हूं आप अपना साइकोलॉजिकल नॉलेज बढ़ाएं। अगर वो कहते कि शंकर भगवान है तो क्यों है, आपको नहीं मालूम क्यों है, मानते हैं, हैं, उससे काम नहीं चलेगा। जान लो कि वो क्यों है, पूर्णता से प्रकट है। कोई डर ही नहीं है मुझे, मन में पाप ही नहीं है, मैं आपके जैसा बनूं क्यों? और आपके जैसा ही बनाना था, अगर बुद्ध बनना ही जीवन का लक्ष्य था तो प्रकृति से सब बुद्धि आ जाते ना, एक जैसे सब हैं, सारे रोबो घूम रहे हैं। <laughs> अरे उसको आपको आप बनाना था, आप आप बन जाओ शांति से। सो दूसरों की मान्यताओं की चिंता करेंगे तो आप उनके गुलाम हो जाएंगे, और गुलामी से बड़ा कोई अभिशाप नहीं है, आप कैदी हो गए हैं।
मैं समय हूं। पढ़िए बेस्ट सेलर्स मैं मन हूं मैं कृष्ण हूं के लेखक Deep Trivedi की नई किताब मैं समय हूं। ये किताब हिंदी और गुजराती में सभी प्रमुख बुक स्टोर्स तथा ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध है। मनुष्य जाति के इतिहास की सबसे अद्भुत किताब Deep Trivedi द्वारा छह भागों में लिखित कृष्ण की संपूर्ण आत्मकथा मैं कृष्ण हूं की छह बुक की यह कंप्लीट सेट हिंदी और गुजराती में सभी प्रमुख बुक स्टोर्स और ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध है।